जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों जो आपने आ, मैंने पहले वाले वीडियो में बताया था राजस्थान के लिए इंडियन एयरफोर्स की रैली आई थी, तो इसी प्रकार इस बार एग्जामिनेशन न होने की वजह से रैली हर एक स्टेट में आ रही है। ओके, उनको जो ट्रेनिंग सेंटर पे जो कंप्लीट बेंच बनाना है उसके लिए आपकी जो रैली करवाई जा रही है हर एक स्टेट में। ओके, तो अभी लगातार दो चार और भी स्टेट में रैली आ सकती है, जो मेरे पास इन्फॉर्मेशन है, मे बी जो मुझे इन्फॉर्मेशन ओके कंफर्म नहीं है, लेकिन मैंने हरियाणा और जो आपका बिहार के लिए और यूपी में भी अभी चांसेज है बहुत ज़्यादा, तो उनके लिए भी आ सकती है। हरियाणा और बिहार में आपकी रैली आ चुकी है राजस्थान के बाद में। तो गाइज यहाँ पे बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है आपके सामने, जो स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं ना वो साथ साथ में रैली में जा सकते हैं। और काफ़ी कमेंट आते हैं, उनके लिए मैं कल से अलग अपलोड करूँगा, सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मैंने पहले से बता रखी है। तो यहाँ से आप अपकमिंग जो अपॉर्चुनिटीज़ है वहाँ से जाकर इसे डाउनलोड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं अंबाला हरियाणा, सभी हरियाणा पूरे स्टेट के लिए, हरियाणा के लिए, और जो आपका राजस्थान का आपने देख लिया है, और इसके साथ साथ एक और आपका जो कि है बिहटा बिहार के लिए। ओके, तो सभी में एक्स ग्रुप के लिए ही वैकेंसी आ रही है, इस पर क्लिक here से आप इसे डाउनलोड कर लें। ओके, डाउनलोड करना है आपको नोटिफिकेशन, और ये मोबाइल में नहीं हो पाएगा तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से इसे डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर इसकी जो पीडीएफ है वो प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो संपूर्ण इन्फॉर्मेशन जानेंगे कि एज लिमिट क्या है और कब से कब रैली होने वाली है और क्या क्या क्राइटेरिया इसमें चाहिए। तो वीडियो के एंड पॉइंट तक आप बने रहिए तो आपको इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन पे हम आ चुके हैं इंडियन एयरफोर्स का, इसमें अनमेरिड कैंडिडेट इसे अप्लाई कर सकते हैं। और ये हरियाणा के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं A S C one airman selection centre Ambala one पे आपको इसमें जाना है। इंटेक जीरो वन दो हज़ार इक्कीस के लिए इन्फॉर्मेशन है। ओके, तो यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करना है और रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पे आपको डेट दी गई है सत्ताईस सेप्टेम्बर से लेकर आपको आपको गाइस अट्ठाईस सितंबर तक इसका ऑनलाइन फॉर्म फिलअप किया जाएगा, तो आपको इसको फिलअप कर देना है। ओके, इसके बाद में बात आती है गाइस आपको एडमिट कार्ड में इंफॉर्मेशन मिलेगा, आपका एडमिट कार्ड आएगा और आपका एडमिट कार्ड के लिए परसेंटेज की रिक्वायरमेंट रहेगी, तो जितना स्टूडेंट अप्लाई करेंगे इसके अंदर उसका एवरेज निकलेगा, यानी औसत निकलेगा। ओके, नौ अक्टूबर से लेकर आपकी बीस अक्टूबर तक ये रैली चलने वाली है। आपको एडमिट कार्ड में इसके अंदर लिखा हुआ मिलेगा कि आपका ये ये प्रोसेस इस डेट को होने वाला है। ओके, तो यहाँ पे गाइज इन्होंने जो डिस्ट्रिक्ट भी यहाँ पे लिख रखे हैं, इन डिस्ट्रिक्ट की यहाँ पे रैली होने वाली है, तो आप इसमें इंफॉर्मेशन देख सकते हैं। उसके बाद में एज लिमिट के बारे में इंफॉर्मेशन मैं यहाँ पे आपको दे देता हूँ। तो एज लिमिट की बात करें तो 17 जनवरी 2000 से लेकर 30 दिसंबर 2003 के बीच में और इस सेम डेट को आने वाले स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और क्वालिफिकेशन की बात करें तो बारहवीं में 50 परसेंट होने चाहिए पीसीएम के लिए, क्योंकि ये एक्स ग्रुप के एजुकेशन इंस्ट्रक्टर के लिए जो कि एक बहुत ही बेस्ट जॉब है एक्स वाई ग्रुप के अंदर, और यहाँ पे 50 परसेंट है वो इंग्लिश के अंदर होनी चाहिए, यानी सौ नंबर का पेपर है तो 50 नंबर इसके अंदर आपके होने चाहिए। ओके, 49.99 नहीं चलेगा और इसके अंदर आपका जो एज क्राइटेरिया नहीं आता है तो आप इसे फिलअप नहीं कर पाएंगे। और यहाँ पे डोमिसाइल रिक्वायरमेंट आपके पास हरियाणा स्टेट का डोमिसाइल जो है मूल निवास प्रमाण पत्र है वो होना चाहिए। ओके, यहाँ पे मेडिकल स्टैंडर्ड लेवल का होने वाला है, पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने पहले से प्रोवाइड करा रखी है, तो इसमें ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देने की तो ज़रूरत नहीं। यहाँ पे आप अपना इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं क्या क्या इसमें रिक्वायर है वहाँ पे जाने के लिए। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट दसवीं बारहवीं का, और आपके पास एनसीसी है तो वो भी लेके जाएँ, स्लेट वाली फोटो लेके जानी है। और गाइस जितने भी डोमिसाइल हो गया, और आपके पास यदि आपके पिताजी S O A F B form आता है, यदि आपके पिताजी इंडियन एयरफोर्स में तभी फिलअप करना है, वरना नहीं करना है। और जिस कैंडिडेट की अंडर एज यानी अठारह से वर्ष अठारह वर्ष से कम आयु है ना, उसको ये फॉर्म फिलअप करना है और इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है। और बड़ी खुशखबरी ये है कि गाइज आपको अच्छी तरीके से तैयारी करनी है अभी, क्योंकि आपके पास समय बहुत ही कम है। थर्टी वन अक्टूबर को आपका पीएसएल आ जाएगा, मात्र आपके दस दिन के बाद में। तो अभी मेडिकल वगैरह सब कुछ आपका एक साथ होने वाला है। ए टू जेड प्रोसेस के बारे में आप ध्यान रखें। आपको कंटिन्यू वीडियो मिलते रहेंगे, आप चैनल के साथ जुड़े रहें। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर ले, लिंक डिस्क्रिप्शन में, और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया, वहाँ ज्वाइन कर ले, ताकि हर एक आपको जो लेटेस्ट अपडेट होगा ना वो यहाँ पे मिलता रहेगा। ओके, तो मेरा कहने का अर्थ यही है, और आप यहाँ पे देखते रहें, क्योंकि कोरोना वायरस के कारण आपके ये एग्जाम नहीं हो पाया ना मार्च वाला ऑनलाइन वाला, तभी आपकी रैली आई है, वरना रैली नहीं आने वाली थी। ठीक है, तो अभी उनको बेंच चलाकर वहाँ पे ट्रेनिंग करवाई है, क्योंकि अभी ट्रेनिंग सेंटर खाली हो जाएंगे इसके बाद में। तो गाइज यही प्रोसेस है, आप देख सकते हैं। इसी प्रकार एक और जो रैली आ चुकी है वो है आपकी बिहार के अंदर, उस नोटिफिकेशन पे भी चलते हैं। सेम एज लिमिट है, बस आपका जो सेंटर है उसका ध्यान रखना है। ओके, तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये बिहार के लिए है, बिहटा के अंदर है, पटना बिहार के अंदर। ओके, इनटेक जीरो वन दो हज़ार इक्कीस है यहाँ पे, और इनका भी जो रजिस्ट्रेशन है ट्वेंटी सेवन सितंबर से अट्ठाईस सितंबर के बीच में होने वाला है। तीनों स्टेट का एक साथ होने वाला है, हरियाणा और राजस्थान और आपका बिहार का। ओके, यहाँ पर भी आपकी नौ अक्टूबर से लेकर बीस अक्टूबर तक रैली चलने वाली है, और यहाँ पे ऑनलाइन आपको रजिस्ट्रेशन करना है। वेबसाइट पर यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा, और जैसे ही स्टार्ट होगा तो हम आपको इन्फॉर्मेशन कर देंगे। और इसमें एज ए जो क्राइटेरिया है वो भी सेम ही है, सत्रह जनवरी दो हज़ार से लेकर आपका तीस अक्टूबर दो हज़ार तीन के बीच में है। और सेम ही पोस्ट है गाइस, सेम जो पूरा इन्फॉर्मेशन मैंने पहले बताया सेम वही का वही है, और इसमें ज़्यादा कोई अंतर नहीं है। ओके, और आपका हाइट वगैरह सारा का सारा इसमें इन्फॉर्मेशन दे रखा है। कोई भी आपको डाउट बनता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछें, और मुझे टेलीग्राम पे ज्वाइन कर ले, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया। इंस्टाग्राम पर भी मुझे फॉलो कर लें, पर्सनली डाउट है वो वहाँ से क्लियर हो जाएगा। ओके, और यहाँ पे भी कोई कमेंट करना है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो बहुत ही बड़ी खुशखबरी है, इस कोरोना काल के अंदर आपकी वैकेंसीज आई है, एग्जाम न होकर भी, तो एग्जाम तो होगा ही होगा, आगे कुछ टाइम के बाद में होगा, लेकिन उससे पहले बेंच बनाना बहुत जरूरी है। ये इन्फॉर्मेशन किसी ने नहीं बताई होगी, आपको मैं बता रहा हूँ। ओके, उसी की वजह से आपकी रैली आई है, वरना कोई रैली आने का चांसेस भी जीरो था। ओके, तो ये बात आप ध्यान रखें और अच्छी तरीके से तैयारी करें, और इसका आपको क्वालिफाइड करना, क्योंकि आप तैयारी तो कर ही रहे हैं, लेकिन कुछ आपको हट के तैयारी करनी पड़ेगी तभी आप इसमें कर पाएंगे। और आपका जो परसेंटेज के हिसाब से एडमिट कार्ड आएगा तो हर एक स्टेट के लिए अलग अलग जो क्राइटेरिया रहेगा, कितने स्टूडेंट वहाँ से अप्लाई कर रहे हैं। ओके, तो ये इन्फॉर्मेशन देना था। वीडियो जैसा भी लगा, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, लाइक के बटन को प्रेस कर देना, और जो यूट्यूब के रेड कलर वाला सब्सक्राइब बटन का है उसको सब्सक्राइब कर लेना, और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, ताकि आगे आने वाले जितने भी वीडियो हैं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले समय पर मिलता रहे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय। मिलूंगा एक और नई अपडेट के साथ। आपको मेडिकल एग्जामिनेशन सिलेबस फेज टू से या डीएफटी टेस्ट से किसी भी प्रकार की समस्या है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछें, और यहाँ पे हमें फॉलो कर ले, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करें, और आप इंस्टाग्राम पे पर्सनली मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ से आप जो भी आपका डाउट बनता है वो पूछ सकते हैं। सबसे पहले आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करने की कोशिश करें, वहाँ से आपको रिप्लाई मिल जाएगा। यदि आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप हमें पर्सनली मैसेज कर सकते हैं।